हाय entrepreneurs, सो आज हम बात करने वाले हैं in this video Shark Tank India में। आप देखते होंगे वीडियोस में जो भी startup वाले आते हैं उनसे एक मोस्ट क्वेश्चन पूछा जाता है और सबसे ज़्यादा कौन पूछता है तो अनुपम मित्तल। वो पूछते हैं कि आपका ग्रॉस प्रॉफिट क्या है, Net Profit क्या है, Gross Margin क्या है, net margin क्या है। ये startup टर्म्स होते हैं जो कि पूछे जाते हैं हर एक startup से। लेकिन ये वर्ड आप नाउअडेज नोटिस कर रहे होंगे shark tank india में, और वो भी अनुपम मित्तल के मुंह से। ज़्यादातर अनुपम मित्तल ही इस टाइप के डिफिकल्ट क्वेश्चंस पूछते हैं startup से। बाकी अदर sharks तो पूछते हैं, लेकिन मोस्टली अनुपम मित्तल ही पूछते हैं। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। और एक सब्सक्राइबर है मेरे, उन्होंने पूछा था मुझसे कि प्लीज़ आप startup टर्म्स के ऊपर में ये वीडियो बनाइए, तो that's why मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और अगर आपको अच्छा लगता है ये वीडियो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो मैं फिर रेगुलर इस टाइप के startup टर्म्स पे वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। और इस वीडियो को वो बहुत लंबा नहीं खींचूंगा मैं और ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं बनाऊंगा, लाइक ब्लैक बोर्ड पे जैसे लोग समझाते हैं परसेंटेज में, वैसा नहीं, एक ईजी वे में startups वालों के लिए है ये, जो startup करते हैं वो समझ जाएं, तो ईजी वे में समझाऊंगा मैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे channel पहली बार आए हैं तो channel को subscribe करके और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा। चलिए, Net Profit क्या होता है? तो कोई भी startup पर्सन है, एंटरप्रेन्योर है, तो वो अपना startup करता है, वो आप कोई सा भी सर्विस में ले लो आप, ठीक है। जो भी प्रोडक्ट आप बेच रहे हो मार्केट में, ठीक है, अपने कंपनी के थ्रू, जो भी आप कंपनी रन कर रहे हो, ठीक है, तो पूरे एक साल में जो आप कंपनी चला रहे हो, किसी भी टाइप का प्रोडक्ट हो, सर्विस हो, ठीक है, जिसमें लोग आपकी सर्विस, सर्विस को यूज़ कर रहे हैं और उस सर्विस के लिए पब्लिक यानी कस्टमर आपको पैसा पे कर रही है, ठीक है। तो जब आपका रेवेन्यू बनता है, आप जब कमाई कर लेते हो, ठीक है, तो Net Profit क्या होता है? तो जो भी आपने ओवरऑल कमाई की है business से, उसमें से Net Profit क्या होता है, कैसे निकलता है ये। तो Net Profit उसे बोलते हैं हम जो कि आप अपने business में सारे आपने एक्सपेंसेस जो हैं उससे काट लिया है। यानी कि लाइक अगर मैं बात करूं तो वो हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी बिल एक्सपेंस में आता है, ठीक है, ऑफिस का रेंट बोल लो, ठीक है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट, कहीं जा रहे हो आप तो उसका भाड़ा भी जोड़ लो, जिस टाइप का भी business हो आपका, ठीक है, जो भी आपके एक्सपेंसेस है जो कि यूज़ हो रहे हैं आपके business के लिए और आपके startup के लिए, ठीक है, तो वो सारे जो खर्चे हैं एक्सपेंसेस, उन सबको, यहाँ तक कि पिन्नी का भी खर्चा अगर है आपके startup में, आपके business में, जिसके लिए आप पैसा पे करते हैं और और वो कस्टमर को आप प्रोवाइड करवा रहे हैं, एक पिन्नी का भी किसी प्रोडक्ट के लिए, ठीक है। तो सभी एक्सपेंसेस, छोटा बड़ा सभी एक्सपेंसेस काटने के बाद जो अमाउंट पैसा आपके पास बचता है, सेव होता है, उसे हम बोलते हैं Net Profit. पूरे एक साल में जो भी आप पूरा ओवरऑल कमाने के बाद सभी एक्सपेंसेस काटने के बाद जो बचता है उसे हम बोलते हैं Net Profit. ठीक है, समझ गए। अब हम बात करते हैं ग्रॉस प्रॉफिट। ग्रॉस प्रॉफिट क्या होता है? तो ग्रॉस प्रॉफिट भी सेम ही होता है, Net Profit भी सेम, ग्रॉस प्रॉफिट भी सेम। यानी कि ग्रॉस प्रॉफिट भी वही है जो कि आपने अपने business में ओवरऑल जो आपने business किया है, पैसा कमाया है किसी भी सर्विस से, किसी भी प्रोडक्ट से, ठीक है, जो आपका कस्टमर प्रोडक्ट ले रहा है और आपने उस पर पैसा बनाया है, तो उस पैसे में आप सभी एक्सपेंसेस काट रहे हो। ओवरऑल अगर 10 लाख का आपने इनकम किया है, 20 लाख का किया है एक साल में, या 50 लाख का किया है, 1 करोड़ का किया है, कुछ भी ले लो आप, तो उसमें से सभी एक्सपेंसेस जो भी हैं जो कि आपके business में लग रहा है, जो एक्सपेंसेस है जिसके लिए आपका पैसा खर्च हुआ है, जो आप कस्टमर को सर्विस या प्रोडक्ट दे रहे हो, तो वो सब काट पीट के वो बचता है आपका ग्रॉस प्रॉफिट। अब हम बात करते हैं gross margin and net margin. ये दोनों ये भी सेम है। ये क्या होता है, आपकी startup है, आपकी कंपनी है, ठीक है, आप कोई भी सर्विस कस्टमर को प्रोवाइड करवा रहे हैं या फिर कोई सा भी प्रोडक्ट कस्टमर को आप प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है, और कस्टमर उसका पैसा आपको दे रहा है, ठीक है, और आपने वो पैसा ले लिया और बिना एक्सपेंसेस काटे हुए कमाई किया है, ऊपर ऊपर की कमाई, ऊपर ऊपर यानी कि 20% बच रहा है आपको, 30% बच रहा है, पूरा का पूरा बिना एक्सपेंस काटे हुए। समझ रहे हैं ना आप लोग? अगर समझ रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दैट मेरी वीडियो में से आपको कुछ पॉइंट समझ में आई, ठीक है, तो मैं और भी वीडियोस बनाऊंगा। तो क्या होता है gross margin and net margin. आपको लग रहा है कि मैं अभी इसका जो पैसा है, जो पूरा प्रॉफिट है, बस अपने जेब में डाल रहा हूँ, इसका मैं अभी कोई मेंटेनेंस नहीं दे रहा हूँ, जो भी आपके ऑफिसेज में यूज़ हो रहे हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए हो, बिजली का बिल हो, आप कुछ भी उसमें इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, बस वो जो कमाई है, जो कस्टमर ने आपको पैसा दिया वो आपने रख लिया और जो मेन पैसा आपने लागत लगाया था उसमें वो हटा दिया, और जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट हुआ है जो आपने कस्टमर से लिया है, जो आप सर्विस दे रहे हो उसके लिए, जो भी प्रोडक्ट दे रहे हो उसके लिए, तो उसको हम बोलते हैं gross margin और एंड net margin, ठीक है, जिसमें ऐसे आपने कोई भी एक्सपेंसेस नहीं काटा है, वो बच गया पूरा। समझ गए होंगे I hope ये वीडियो में मैंने जो बताया है आपको। और अगर आपको लगता है कि ये टर्म्स आपको पसंद आ रहे हैं तो मैं कोशिश करूंगा shark tank india में जो भी टर्म्स यूज़ हो रहे हैं, लाइक लेसन्स हैं, जो कि वर्ड्स हैं, जो कि आपको समझ में नहीं आ रहे हैं, जो अनुपम मित्तल बोल रहे हैं, पीयूष बंसल बोल रहे हैं, नहीं समझ में आ रहे हैं, तो मैं कोशिश करूंगा उन सभी वर्ड्स को डिस्क्राइब करूं क्लियर करूं आपके सामने और उसके थ्रू आप अपने business को स्मूथ बना सकते हैं। तो अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर करिएगा अपने सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में। This is Adarsh and you are watching business skill with Aadarsh Singh, signing off.